दोस्तों अगर आपने कलर्स टीवी का पॉपलर शो बाली का बधू देखा होगा तो आनंदी के ससुर भैरो सिंग का करदार तो आपको याद ही होगा जिसे निभाने वाले अभिनेता अनुप सोनी ने बहुत ही शिद्दत से इस करदार को निभाया था और अपने इस करदार के जरिये वो लोगों के फेवरेट बन गए थे लेकिन दोस्तों आप अनुप सोनी के बारे में तो बहुत कुछ जानते हैं पर क्या आप उनकी पत्नी और बच्चों के बारे में जानते हैं कि वो कौन है और क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं अगर आप भी इन सभी वातों से रूबरू होना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के आखिर तक बने रहिए साथ ही अपने फेवरेट कलाकार अनुप सोनी के लिए हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूले सीरियल बाली का वधू में आनंदी के सजूर भैरोव सिंग का किरदार निभा कर सभी को अपना दिवाना बनाने वाले अभिनेता अनुप सोनी का जन 30 जनवरी 1975 को पंजाब के लुधियाना में हुआ था इसलिए इनकी सारी पढ़ाई भी पही पूरी हुई अगर बात करें इनके अभिने करियर के बारे में तो इन्होंने अपने करियर की शुरुआत साल 1999 में आई फिल्म गोल्ड मदर से की थी जिसमें इन्होंने काफी अच्छा प्रदोशन किया था जिसके चलते लगातार इन्हें कई फिल्मों में अभिने करने का मौका भी मिला जिसमें फिजा, दिवानापन, हतियार और राज जैसी फिल्में शामिल हैं एन फिल्मों में काम करने के साथ साथ इन्होंने अपना रुख टीवी इंडस्ट्री के तरब भी किया जहां इन्होंने संसार, बालिका बधू और क्राइम पेट्रोल जैसे शो किये तो वहीं CID, तहकीकात, सैटरडे सस्पेंस और क्राइम पेट्रोल जैसे तमाम सीरियलों में काम किया लेकिन अगर बात करें इस दमदार अभिनीता की पत्नी और बच्चों के बारे में तो इनकी पत्नी का नाम जुही बबबर है और इनके तीन बच्चे हैं जिनका नाम इमान सोनी, मायरा और जोया है अगर बात करें इनकी पत्नी जुही बबबर के बारे में तो जुही बबबर बॉलिवूट के मशूर खलनायक राज बबबर की बेटी है अगर बात करें इनके लव लाइफ के बारे में तो दोनों की मुलाकात किसी फिल्म के सेट पर हुई थी जहां फिल्मों में काम करने के तोरां दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठें वहीं से दोनों के बीच काफी लंबे समय तक एक दूसरे को डेट भी करते रहे और देर ना करते हुए शादी के बंधन में बंद गए और आज ये अपनी हैपिली मेरिड लाइफ गुजार रहे हैं अगर बात करें इनके तीन बच्चों के बारे में तो एमान सोनी इनकी दूसरी पतनी जुही बबर के बेटे हैं जो की फिलहाल अभी साथ साल के हैं और धीरु भाई अमबानी स्कूल से पढ़ाई करते हैं दिखने में बेहत क्यूट हैं साथ ही च्वार्मिंग लगते हैं वहीं बात करें जोया एन मायरा की तो ये दोनों इनकी पहली पतनी रितु की बेटी हैं जो की फिलहाल काफी छोटी हैं और देखने में बेहत ज़्यादा खूबसूरत भी लगती हैं तो दोस्तों आपको अनुप सोनी की कौन सी पतनी सबसे ज़्यादा खूबसूरत लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं साथी टीवी इंडरस्टी से जुड़ी मसालेदार खबरे जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले